हलो फ्रेंज मैं हूँ चबिदत्ता आज मैं बनाने जा रही हूँ एक चटपटा स्नेक उसके लिए समगरी यह है पटेटो जो मैंने बॉयल करके रखा ब्रेट ओनियों चॉप किया हुआ है कोतमीर सॉल्ट अमचिर पाउडर यह है जीरा पाउडर मैंने जीरा को थोड़ा अ आजर बना लिया है ए चिलीफ्लेक्स वॉटर ऑईल अबी मैं इस पटेटो मैं सारा जो मसला है रखी हूं एम इसमें डालूँगे ए चिली फ्लेक्स अप अपने हिश्हब से डालीगा यह बना हुए जीरा पाउडर यह है अमचुर पाउडर यह है सॉल्ट यह है पूतमीर यह है ओनियन अभी मैं इन सब को मिक्स करूँगी इस तरह से देखे इस तरह से सारा मसाला और आलू मैंने मिक्स कर लिया यहां पर मैंने दो मेडियम साइज के पटेटो लिया था अभी यह वाटर है वाटर में मैं सिप वान पिंच सॉल्ट डाला है इसको थोड़ा सा मिक्स करेंगे मिक्स हो गया है अभी वान वान ब्रेट जो हम इस तरह से लिगाएंगे और इस तरह से सारा पानी इसका नीचर लेंगे यह देखे इस तरह से इस तरह से हम सारे ब्रेट को इस तरह से यह दिखे अभी हम ब्रेट को इस तरह से लेंगे और उसमें फिलिंग भरेंगे देखे इस तरह से आप कम ज़्यादा कर सकते हैं इस तरह से अभी हम इसको इस तरह से मोड़ेंगे देखे इस तरह से इस तरह से मोलना है आपको अच्छी तरह से ताकि जो पोटेटो है वह बहार ना आए देखे इस तरह से देखे देखे सारा ब्रेड में आलू भरके हो गया है अभी हम इसको फ्राइ करेंगे अभी मैं गैस अन किया है और फ्राइपन रखा है अभी मैं उसमें ओयल डालूंगे बस अभी ओयल यहां पर गरम हो गया है मैं गैस के आज को थोड़ा दीमी कर दे रहे हूँ और अभी मैं एक एक जो ब्रेड है वह मैं डाल रही हूँ ज्यादा एक साथ में मत दलेगा तीनिया चार जैसे बर्तन होगा उसी साथ से नहीं तो थोड़ा पलटने में थोड़ा प्रॉब्लम होगा अभी मैं देखी थोड़ा सा पलट रही हूँ अभी दूसरे बजू देखी एक बजू गोल्डन ग्राउन हो गया है सबी स्नैक्स को थोड़ा मैंने पलट दिया है गैस को स्लो रखा देखे अभी मैं दूसरी बजू भी फलट रही हूँ दोनों बजू अच्छा गोल्डन कलर हो गया है अभी मैं उसको निकाल लूँगी गैस बन कर रही हूँ मैं अभी ये किक करते हम निकाल रहेंगे अभी जो बाकी ब्रेड भरके रखेते उसको भी हम इसी तरह डाल दे रहे हैं रेडी है चर्ट पटा स्नैक्स करते हैं करते हैं रहे अजय करता है अजय करते हैं अचल भरके रहे हूँ झाल निसक्ट झाल झाल झाल